जय जैन बंधुओं, मैं रवि जैन गुरुजी आज रविवार और श्री नेमीनाथ भगवान का ज्ञान कल्याणक हम सबको चाहिए। ओम ह्रीं श्री नेमिनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला अवश्य फेरें। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले प्रॉपर्टी में भाग्य साथ दे सकता है, कोशिश करें। क्या करें? ओम ह्रीं श्री नमो सिद्धानम की माला फेरें। वृषभ राशि वाले क्रोध को काबू में रखें, व्यापार में परेशानी हो सकती है। क्या करें? लाल मसूर की दाल दान करें, कम से कम 250 ग्राम। मिथुन राशि वाले दिन अच्छा है, लेकिन तनाव से बचें। क्या करें? नौ बार नमोकार महामंत्र पढ़ें। कर्क राशि वाले परिजनों के साथ समय व्यतीत करें, खुश रहने का प्रयास करें। क्या करें? छोटे बच्चों को उपहार भेंट करें। सिंह राशि वाले वाहन बिल्कुल भी तेज ना चलाएं, स्वास्थ्य को लेकर गंभीर रहें। क्या करें? ओम ह्रीं श्री पारसनाथ जिनेन्द्राय नमः की माला फेरें। कन्या राशि वाले आलस्य से बचें, यात्रा का योग बनता है। क्या करें? श्री चंद्रप्रभु चालीसा पढ़ें। तुला राशि वाले विरोधियों से दूरी बनाएं, खटास और बढ़ सकती है। क्या करें? पंद्रह मिनट का मौन दिन में दो बार रखें। वृश्चिक राशि वाले विवेक से कार्य करें, जल्दबाजी पर कंट्रोल करें। क्या करें? घर में अगर बुजुर्ग हैं तो उनकी सलाह लेकर कार्य करें। धनु राशि वाले खर्च ज़्यादा हो सकता है, अंकुश लगाने का प्रयास करें। क्या करें? श्री विमलनाथ जी का चालीसा पढ़ें। मकर राशि वाले सेवकों से नुकसान की आशंका, सावधान रहें। क्या करें? गरीबों में भोजन के लिए धन बांटें। कुंभ राशि वाले कोर्ट कचहरी से बचें, समय कमजोर है। क्या करें? श्री मुनि सुव्रतनाथ जी का ध्यान करें, चालीसा पढ़ें। मीन राशि वाले रुके कार्यों में तेजी आ सकती है, प्रयास ठीक दिशा में करना जरूरी। क्या करें? रोली का टीका माथे पर लगाएं।
राशिफल के पश्चात बंधुओं, अब बात करते हैं आज की सलाह की। देखिए, आज की सलाह में ध्यान रखें, हफ्ते में कम से कम एक बार घर में नमक के पानी का पोंछा लगवाने से घर में सकारात्मक ऊर्जा बढ़ती है। तो ध्यान रखें, अगर आपको ऐसा लगता है कि हमारे घर में नकारात्मक ऊर्जा है तो आपको हफ्ते में एक बार अवश्य ही नमक के पानी का पोंछा लगवाना चाहिए। अगर आप रूटीन में ऐसा लंबे समय तक करेंगे तो निश्चित रूप से आपको सकारात्मक ऊर्जा के परिणाम भी अपने परिवार में दिखाई देंगे। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है पूरणमल जैन जी ने सूरत से। लिखते हैं, गुरुजी जय जिनेंद्र, मेरा बेटा हमेशा मेरा तिरस्कार करता रहता है, काफ़ी क्रोध भी करता है, ऐसा किस कारण से है और मैं क्या करूं? देखिए पूरणमल जी, आपने जो अपनी कुंडली भेजी है उसमें पंचम भाव बहुत पीड़ित है और जब कुंडली में पंचम भाव पीड़ित होता है तो ऐसे में हमें संतान से जो परिणाम चाहिए वो नहीं मिल पाते हैं। आपको तीन उपाय करने चाहिए। एक तो आप ओम ह्रीम श्री aadinath जिनेन्द्राय नमः की माला फेरें। नंबर दो, हल्दी और चंदन का टीका रोजाना अपने माथे पर लगाएं। और नंबर तीन, महीने में एक बार मंगलवार को गौशाला में खल का दान करें अपनी सामर्थ्य के अनुसार। अगर आप ये तीन उपाय करेंगे तो निश्चित रूप से आने वाले समय में आपके पुत्र के व्यवहार में एक बड़ा परिवर्तन आपको दिखाई देगा। और इसी के साथ बंधुओं, आपकी भी कोई समस्या या जिज्ञासा है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो। इसी मंगल भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।